बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Hi everyone, welcome back to Noore Lazath kitchen. जो आज हमें बनाएंगे Hotel Style, ये आप idli sambar बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी। आप कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं, फटाफट से सांभर बनाएंगे। वीडियो को स्टार्ट करेंगे। चलिए, तो सांभर बनाने के लिए हमें तकरीबन इसमें चार टेबलस्पून तूर दाल लिया है। तूर दाल को अच्छे से धो के इसको हमें थोड़ा सा हल्दी डाल के इसे गलने के लिए रख देंगे। तो हमें इसे तकरीबन आपके ऊपर डिपेंड है कितना गलता है, थोड़ा सा पानी डाल के हमें दो सीटी लेके अच्छे से तूर दाल को बॉईल किया है। तो बॉईल करने के बाद हमें इसे एक पेस्ट बना लेंगे। तो पेस्ट भी हमारा फटाफट से रेडी है। तो चलिए जी, आप हमें वेजिटेबल को आ, कटिंग कर लेंगे। वेजिटेबल ऑप्शनल है, आपको पसंद होगा तो वेजिटेबल डाल दीजिए। तो मैं एक बैगन लिया है और इसमें हमें कैरेट डाल लेंगे। तो आलू वगैरह सारे आपके पास कुछ भी वेजिटेबल होगा तो आप डाल सकते हैं। मैं इसमें बीन्स वगैरह डाला है, आपके पास ड्रम स्टिक होगी तो भी डाल सकते हैं। तो आप प्लेन भी बना बनाने का चाहते हैं तो प्लेन भी बना सकते हैं, वेजिटेबल को स्किप कर सकते हैं। तो वेजिटेबल के लिए थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, उसके बाद थोड़ी सी हल्दी डाल के इसे बॉयल कर लेंगे। उसके बाद देख लें, तो अब ये ये पैन में थोड़ा सा मैं चटनी का ये बघार दिया था, तो वही पैन हम इसमें यूज़ करेंगे। थोड़ी सी इसमें ज़ीरा है, एक छोटी सी टीस्पून हम इसमें ज़ीरा लिया है। उसके बाद है मेथी का दाना लेंगे, छोटी सी आधी टीस्पून लीजिए, थोड़ा कम लीजिए मेथी का दाना। उसके बाद दो टेबलस्पून धनिया, पिंच ऑफ हींग लेंगे थोड़ी सी। उसके बाद पाँच से चार में रेड चिल्ली को लेंगे। आपके पास बैगड़ी होगी तो बहुत ही अच्छा है, कलर आपको अच्छ, बहुत ही अच्छा सा देगा। तो इन सारी चीज़ें हैं, हम इसे लो फ्लेम में ही अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करके इसे हमें ठंडे के छोड़ छोड़ने के बाद, ठंडा होने के बाद इसे हमें पाउडर बना के रखेंगे। तो ये देख लें, तो फाइनली हमें ये आपके पास होगा तो आपके पास आ, सांभर पाउडर का रेडीमेड पैकेट होगा तो आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली सांभर पाउडर का पैकेट पाउडर ही डाल सकते हैं, आपको कम भी टाइम भी कम पड़ेगा। उसके बाद दूसरा प्रोसेस देख लीजिए। तो हमें एक बड़ा सा टमाटो लिया है, उसके बीज निकाल लिया है। बीज निकालने के बाद हमें इसे थोड़ा सा तेल डाल के रोस्ट करना है। एक छोटी सी प्याज को हमें बड़ा बड़ा चॉप कर लिया है। उसके बाद आठ से नौ लहसुन की कलियां हैं। उसके बाद है इसमें तकरीबन छोटा सा बॉल होता हमें इसमें कोकोनट को लिया है। तकरीबन चार उंगलियां होता हमें कोकोनट को लेंगे, यानी कि कच्चा नारियल को लेंगे। दो मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लें, इसकी कच्चा स्मेल गए तक हम इसे रोस्ट करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से थोड़ा नरम होने तक पका लेंगे, हाई फ्लेम में ही रख लें।
हम इसे थोड़ी देर तक हम इसे कुकिंग करेंगे, यानी कि पकने के लिए छोड़ देंगे। तो थोड़ा सा हम इसमें रेड चिली पाउडर ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें गरम मसाला थोड़ा आपको ऑप्शनल है, आपको गरम मसाला पसंद नहीं तो स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा धनिया, इन सारी चीज़ें हैं हम इसमें रोस्ट करके अच्छे से पानी है अच्छे सूखने तक हमें पका लेंगे। जो ये पाउडर हम इसे बना के रेडी कर लेंगे। उसके बाद ये भी हमें एक बोल ठंडा होने के बाद इसका भी एक फाइनली पेस्ट बना लेंगे। ये भी पेस्ट कर लीजिए ठंडा होने के बाद। उसके बाद फटाफट से एक बड़ी से कढ़ाई लीजिए। तो हमें इसमें सांभर बनाना है, इन सारी चीज़ें बिल्कुल रेडी हैं। तो मैं साइड में ही इडली के लिए रखा है तो आपको पिकअप हो जाएगा, आप इजीली ये बना सकते हैं Idli Sambar वड़ा। उस टाइम पे आप सांभर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तेल गरम होने के बाद थोड़ी सी हम इसमें राई को डाला है, बड़ा बड़ा चॉप किया हुआ प्याज को हम इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद करी पत्ता है, जो पेस्ट हमें बना लिया था टोमेटो कोकोनट का, नारियल का, वो पेस्ट हम इसमें ऐड करेंगे। मैं आपको बताती हूँ जो मैं मेज़रमेंट लिया है, आप ये छः से सात लोगों के लिए तक हो जाएगा इडली के लिए, Idli Sambar वड़ा के लिए बहुत ही आसानी से अपने घर में बना सकते हैं। तो उसमें थोड़ा सा जार में पानी डाल के थोड़ा सा हम इसे मसाला निकाल लिया है, जो हमें पीसा हुआ पेस्ट है वो निकाल लेंगे। तो एक लेमन साइज़ होता, हम इसमें नींबू यानी कि इमली का रस को हम इसमें ऐड करेंगे। जो हमें दाल को बॉईल किया था, चार टेबलस्पून दाल का पेस्ट है, वो हम इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद ये देख ले हमारा सांभर पाउडर है, तकरीबन ये चार से तीन टेबलस्पून सांभर पाउडर है, वो हम इसमें ऐड करेंगे। आपके पास पाकिट होगी तो कोई टेंशन की बात नहीं, आप डाल सकते हैं डायरेक्टली। उसके बाद जो हमें बॉईल किया हुआ था वेजिटेबल है, एक दो सीटी के लिए, मैं आपको पहले ही बताया है, आपको वेजिटेबल नहीं पसंद करते होंगे तो आप इतने को ही एंड कर सकते हैं, आप वेजिटेबल ऐड नहीं करेंगे तो आपको पसंद नहीं होगा तो वेजिटेबल को स्किप कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ें हैं, अच्छे से कुक करें। कुक करने के बाद आपको कितना इसका पतला थिकनेस कितना रखते हैं आपके ऊपर डिपेंड है। थोड़ी देर तक पंद्रह से दस मिनट तक हमें अच्छे से पका लिया है। लास्ट में आधी छोटी टीस्पून आप ये क्या करें, इसमें शक्कर को हमें ऐड करेंगे। आपको शक्कर ऑप्शनल है शक्कर वगैरह, गुड़ दोनों में आप कौन सा भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा हमें कच्चा धनिया को हम इसमें डाला है तो हमारा सांभर है बिल्कुल फटाफट से रेडी है। रियली आप एक बार टेस्ट करें, एक बार बना के देखिए तो ये वेरी वेरी नाइस सांभर है। आपको होटल्स में मिलता है वही टेस्टी आपको देगा। इसकी खुशबू ही बहुत ही बढ़िया है, ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही Easy recipe है। तो चले जी, हमें इडली और सांभर वड़े के साथ आज की मेरी रेसिपी आपको ज़रूर से पसंद आई होगी तो ज़रूर से लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम।